Good afternoon to all of you. तो दोस्तों लास्ट क्लास में हमने जो क्वेश्चंस किए थे वो किए थे एन्युटी के, और लास्ट क्लास में हमारा एन्युटी का टॉपिक खत्म हो गया था। हमने सिंपल इंटरेस्ट पढ़ा था, कंपाउंड इंटरेस्ट पढ़ा था और साथ में एन्युटी पढ़ा था। एन्युटी में दो केसेस पढ़े थे, एक एन्युटी रेगुलर, एक एन्युटी ड्यू, और फिर हमने पढ़ा था परपेचुटी के बारे में। आज दोस्तों जो मैं लेक्चर स्टार्ट करने वाला हूं वो बिल्कुल फ्रेश टॉपिक है। इस टॉपिक में आपको बड़ा मजा आने वाला है, ठीक है ना। इस टॉपिक का नाम है दोस्तों Time And Distance, और उससे पहले आपका एक टॉपिक और रह चुका है जिसका नाम है वेरिएशन। तो Time And Distance पहले कवर करेंगे, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, वेरिएशन के टॉपिक को भी आज ही कवर कर देंगे, ठीक है ना। तो दोस्तों आज हम लोग शुरू करने वाले हैं अपना एक नया टॉपिक जिसका नाम है Time And Distance. देखिए मैं आपको कोई दिलासा नहीं देना चाहता, कोई आपको ये नहीं बताना चाहता कि भाई ये बहुत इजी टॉपिक है, ये सर ये टॉपिक ही नहीं है एक्चुअली में। देखा जाए ये टॉपिक आपका कहता ना, ये तो वो चीज है जो आप जानते हो फिर भी आप पूछ रहे हो। टाइम और डिस्टेंस की बात करें तो टाइम और डिस्टेंस का क्या आपस में कोई रिलेशन होता है? बिल्कुल होता है, ठीक है ना। टाइम और डिस्टेंस का आपस में एक रिलेशन होता है। क्या रिलेशन होता है भाई? जैसे आप गाड़ी चलाते हो, आप अगर स्पीड तेज रखोगे तो आपको अपनी डेस्टिनेशन तक पहुंचने में टाइम ज्यादा लगेगा या कम लगेगा? ऑब्वियस सी बात है, टाइम कम लगेगा। और अगर आप अपनी स्पीड कम रखोगे तो आपको अपनी डेस्टिनेशन तक पहुंचने में टाइम ज्यादा लगेगा या कम लगेगा? भाई अगर आपकी स्पीड कम है तो टाइम सीधी सीधी बात है, टाइम ज्यादा लगेगा, क्योंकि बहुत सारे फैक्टर भी हैं। मतलब अगर मैं बात करूं तो ये टॉपिक बेसिकली जो रिलेट करता है वो वेरिएशन को करता है। भाई अगर मैं बात करूं तो distance, sorry speed is directly proportional to या इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टाइम क्या आ गया। जितनी ज्यादा स्पीड होगी, time taken by one upon में time taken by the person जो टाइम टेकन होगा वो रेसिप्रोकल में माने रिवर्स हो जाएगा, टाइम कम लगेगा। तो अगर मैं बात करूं तो हमने बचपन में एक जनरल फॉर्मूला पढ़ा था क्या कि स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम के होता है। अगर आप यहां से भी देख रहे होंगे तो ये inversely proportional to one upon time और यहां पे भी वन अपॉन टाइम ही आ रहा है। इतने किलोमीटर पर आर की स्पीड होगी या जो भी ये होगा ये एक डिस्टेंस को रिप्रेजेंट करेगा और ये जो होगा ये टाइम को रिप्रेजेंट करेगा, क्योंकि डिस्टेंस हमेशा किसी ना किसी यूनिट में होगी, या तो मीटर में होगी या सेंटीमीटर में होगी या डेसीमीटर में होगी, किसी भी चीज में होगी, माने डिस्टेंस के अपने आप में एक यूनिट होगी और टाइम के यूनिट आप जानते ही हैं मिनट या सेकंड या आवर, इस तरीके से चलती है। तो स्पीड बराबर distance upon time, that is the whole sole funda of this chapter. बस इसके अलावा इसमें चैप्टर में कुछ भी नहीं है। हमेशा याद रखिएगा स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम। बाकी इसके बहुत सारे क्वेश्चंस आप चाहें तो ऑप्शन से भी कर सकते हैं, वो हम आगे बात करेंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले जो Time And Distance का बेसिक फंडा है वो ये है कि स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम। अगर बहुत सारी स्पीड्स आपको दे रखी हैं तो अगर आपसे वो एवरेज स्पीड पूछता है, अगर मैं जनरल बात करूं तो एवरेज स्पीड का सेंस अगर मैं कहूं तो एवरेज स्पीड क्या होना चाहिए भाई, टोटल कितनी डिस्टेंस थी और उसको कवर करने में टोटल कितना टाइम लगा, टोटल कितनी डिस्टेंस थी और उसको कवर करने में टोटल कितना टाइम लगा, that is known to be the average speed, ठीक है ना। ये सारी बातें मैंने आपको एक सिंपल वे में समझा दी। कुशाग्र शुक्ला गुड आफ्टरनून बेटा, मानसी बिस्ट गुड आफ्टरनून। तो ये बात समझ में आ गई सभी को। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब इसका एक सीधे सीधे मैं क्वेश्चन लेके चलता हूं तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा मैं किस बारे में बात कर रहा हूं। इसके क्वेश्चंस की वैरायटी बहुत ज्यादा नहीं है लेकिन बहुत कम भी नहीं है। आपको क्वेश्चन को प्रैक्टिकल लाइफ के रिस्पेक्ट में समझना पड़ेगा, तब जाके आप इस Time And Distance के टॉपिक को समझ पाएंगे, ठीक है ना। माने आपको कुछ नहीं करना है, जो भी क्वेश्चन आपको दे रखा है उसे आप प्रैक्टिकली कर लीजिए, चाहे वो अप स्ट्रीम डाउन स्ट्रीम का क्वेश्चन हो, चाहे वो एक सिंपल टाइम या डिस्टेंस या स्पीड का क्वेश्चन हो, या वो एवरेज स्पीड का क्वेश्चन हो, ये टोटल पॉसिबिलिटी इसके अंदर बनती है। आइए क्वेश्चन की बात करते हैं। मान लीजिए मैं कहूं इन व्हाट टाइम, मैंने बहुत जनरल क्वेश्चन कराया आपको, in what time a distance of 500 kilometre be covered at the rate of 50 kilometre per hour, ठीक है ना। तो अब ये एक सिंपल सा क्वेश्चन है, ये कह रहा है in what time a distance of 500 kilometre, मतलब ये जो 500 किलोमीटर है दोस्तों ये आपकी क्या हो गई, डिस्टेंस हो गई। At the rate of 50 kilometre per hour ये आपकी क्या हो गई, स्पीड हो गई। अब हमें पता है कि स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो टाइम बराबर क्या होगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड के। टाइम बराबर क्या होगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड के। तो यहां से टाइम बराबर डायरेक्ट अगर हम निकालें तो कितना हो जाएगा, 500 अपॉन 50, इतने आर का टाइम लगेगा, क्योंकि टाइम पूछ रहा है तो ये समय जो आएगा आर में निकल के आएगा। अगर आप देखेंगे तो यहाँ डिस्टेंस जो थी ये किलोमीटर में थी और ये जो स्पीड थी ये किलोमीटर पर आर में थी, ठीक है ना। माने kilometre divided by kilometre per hour का आर ऊपर आ गया तो ये किलोमीटर से किलोमीटर कैंसिल हो गया, <coughs> माने कुल मिला के सीधे सीधे 10 घंटे का समय लगेगा। ये तो एक बहुत सिंपल सा क्वेश्चन हो गया। अब अगर इस क्वेश्चन में मैं ट्विस्ट लेके आऊं, क्या ट्विस्ट लेके आऊं, यहां पे स्पीड जो मैंने दे दी be covered at the rate of 900 metre per second, 900 metre per second. अब जरा दोस्तों क्वेश्चन को बहुत ध्यान से समझिएगा, ये डिस्टेंस है, ये स्पीड है, आपको टाइम निकालना है। तो टाइम बराबर क्या होगा, डिस्टेंस कितनी है 500 किलोमीटर और स्पीड कितनी है 900 मीटर पर सेकंड। अब आप खुद सोचिए क्या इसको हम ऐसे ही छोड़ सकते हैं, ये गलत है। अब आपको पता है कि एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, सर एक किलोमीटर में होते हैं 1000 मीटर। तो आप इस 500 किलोमीटर को चेंज कर लेंगे 500 इंटू 1000 और अपॉन में 900, यहां आया मीटर और अपॉन में आया मीटर पर सेकंड। तो कुल मिला के जो आंसर निकल के आएगा वो आ जाएगा 5000 अपॉन 9 मीटर, वो सॉरी सेकंड। इतना टाइम लगेगा, इतना टाइम लगेगा। ये सेकंड में निकला है। अब अगर आप इसे आवर से आवर में चेंज करना चाहते हो तो डिवाइड बाय 60 कर देंगे, सिक्स वो सॉरी मिनट में चेंज करना चाहते हैं तो डिवाइड बाय 60 कर देंगे। मिनट को दोबारा आवर में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो डिवाइड बाय अगेन 60 कर देंगे। बात समझ में आ गई? तो ये क्वेश्चन इस तरीके से भी दे रखा होता है कि एक जो आ, आपकी मतलब प्रॉपर्टी है, जैसे डिस्टेंस हो गई या स्पीड हो गई या टाइम हो गया, किसी एक की यूनिट को कन्वर्ट ये करके दे सकते हैं। मान लीजिए अगर मैं बात करूं पांच किलोमीटर पर आवर है और मैं कहूं आप इसे कितने मीटर पर सेकंड कह सकते हैं, आप इसे कितने मीटर पर सेकंड कह सकते हैं? तो याद रखिएगा बेटा जी, एक किलोमीटर पर आवर को अगर आप खुद देखिएगा, एक किलोमीटर में कितने मीटर, एक हजार मीटर। अब एक आवर को सेकंड में चेंज करना है तो एक आवर में कितने मिनट, सिक्सटी, और एक मिनट में कितने सेकंड, सिक्सटी, इतने पर सेकंड। माने दो जीरो से दो जीरो कट गए, ये हो गया five upon eighteen metre per second. माने अगर एक किलोमीटर बराबर five upon eighteen metre per second तो पांच किलोमीटर बराबर क्या होगा? हम क्या करेंगे, फाइव के मल्टीप्लाई किससे कर देंगे, फाइव अपॉन एटीन से कर देंगे, five into five upon eighteen, तो ये इतने मीटर पर सेकंड बन जाएगा, मतलब twenty five upon eighteen metre per second. बात समझ में आ गई? अच्छा, अगर मैं जैसे आपसे कहूं बताइए सिक्सटी टू मीटर पर सेकंड को या सिक्सटी टू किलोमीटर पर आवर को, सिक्स किलोमीटर पर आवर को हम कितने मीटर पर सेकंड कह सकते हैं? तो आप क्या करेंगे, आप सिक्स की मल्टीप्लाई किससे कर देंगे, फाइव अपॉन एटीन से कर देंगे, six into five upon eighteen, मतलब ये आ जाएगा टू जा point six six metre per second. बात समझ में आ गई? तो अगर किलोमीटर पर आवर को अगर मीटर पर सेकंड में चेंज करना है तो आपको फाइव अपॉन एटीन से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। पहली बात क्लियर हो गई। दूसरी बात, अगर इसी तरीके से मैं कहूं मीटर पर सेकंड को वन मीटर पर सेकंड कितने किलोमीटर पर आवर के होगा, तो उल्टा कर दीजिए, फाइव अपॉन एटीन का क्या हो जाएगा, eighteen upon five kilometre per hour. एक मीटर पर सेकंड कितने किलोमीटर पर आवर के बराबर होगा, eighteen upon five kilometre per hour. अगर मैं आपसे पूछूं कि एक स्पीड दे रखी है, स्पीड है ट्वेंटी मीटर पर सेकंड, तो बताइए ये कितने किलोमीटर पर आवर होगी? तो आप क्या करेंगे, ट्वेंटी मीटर के मल्टीप्लाई एटीन अपॉन फाइव से कर लेंगे, इतने किलोमीटर पर आवर, मतलब ये हो जाएगा सेवेंटी टू किलोमीटर पर आवर। तो ये बात समझ में आ गई कि अगर एक किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में से चेंज करना है तो तो five upon eighteen metre per second, और एक मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में चेंज करना है तो आप उल्टा कर दीजिए एटीन अपॉन फाइव। मैंने आपको बताया ये कहां से आया, ये भी मैं आपको समझा चुका हूं, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर हम आगे की बात करें तो अब हमने सबसे पहले ये समझ लेना है कि अगर आपको टाइम, डिस्टेंस और स्पीड की बात करें तो तीनों में यूनिट कॉमन होनी चाहिए। माने अगर डिस्टेंस मीटर में है तो आपकी स्पीड भी मीटर पर सेकंड में होनी चाहिए। अगर वो किलोमीटर में है तो आप उसे मीटर में कन्वर्ट कर लीजिए, या वो मीटर में है तो आप उसे किलोमीटर में कन्वर्ट कर लीजिए। माने यूनिट जब, जब सेम होगी तभी हम जो है इसमें आगे क्वेश्चन को कर पाएंगे। अब मान लीजिए मैं एक क्वेश्चन देता हूं आपको, मैंने कहा if a person goes from his home to office at the rate of 60 kilometer per hour and he returning back and he returning back at the rate of 40 kilometer per hour, then find his average speed. ये क्वेश्चन आपको पेपर में बहुत मोस्ट प्रोबेबल चांसेस है इस टाइप का क्वेश्चन आपको पेपर में मिले। अब एक पर्सन जो है वो अपने घर से ऑफिस गया at the rate of 60 kilometre per hour और ऑफिस से घर वापस आया at the rate of 40 kilometre per hour, ठीक है ना। तो आपसे इसकी एवरेज स्पीड पूछ रहा है। अब अगर आप मेरी ये मतलब जनरली जो सभी लोग करते हैं कि अगर आपसे एवरेज स्पीड पूछता तो आप लोग क्या आंसर देते हैं, देते 60 प्लस 40 अपॉन 2, 60 प्लस 40 अपॉन 2 माने 50 किलोमीटर पर आवर बताते, जो कि बिल्कुल रॉन्ग होता, जो कि बिल्कुल रॉन्ग होता, क्योंकि बेटा जी मैंने आपको बताया स्पीड बराबर हमेशा याद रखिएगा क्या होता है, speed is equal to distance upon time. तो एवरेज स्पीड इक्वल्स टू कितना होगा, that is equals to total distance upon total time. ये बस फंडा अगर आप याद रखेंगे तो शायद ही ऐसा कोई क्वेश्चन है जो आपसे ना हो पाए, ठीक है ना। मैं भी आपको ट्रेन वाले क्वेश्चन भी कराऊंगा, पहले तो आप ये समझ लीजिए सिंपल सिंपल क्वेश्चन, उसके बाद इस, ये, इसके लेवल को हम बढ़ा देंगे, क्योंकि, अ, icmai में माने को, अ, सॉरी सीएमए में आपको ये बताया नहीं गया है कि किस लेवल तक के क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है ना। क्योंकि स्टडी मैट ने सिर्फ चैप्टर का नाम डाला है, time and distance, और एक फॉर्मूला लिख के छोड़ दिया, बाकी कुछ बताया नहीं है। बाकी उसके जो प्रैक्टिस क्वेश्चन है उसमें वो दे रखा है। तो मैं आपको सारे लेवल का क्वेश्चन कराऊंगा, बिल्कुल भी घबराने की कहीं से कहीं तक आपको जरूरत नहीं है, ठीक है जी। चलिए अब मान लीजिए एक पर्सन जो है वो अपने घर से अपने ऑफिस गया at the rate of 60 kilometre per hour, और लौट के आया at the rate of 40 kilometre per hour. तो वो आपसे पूछ रहा है कि इस पर्सन की एवरेज स्पीड क्या होगी। भाई हमने बताया कि एवरेज स्पीड बराबर हमेशा क्या होगा, total distance upon total time taken. अब हमें डिस्टेंस तो पता नहीं, और हमें दिख रहा है कि जब घर से ऑफिस गया, ऑफिस से घर आया, तो ये डिस्टेंस सेम मानेंगे, क्योंकि दे रख कुछ नहीं दे रखा है। अगर डिस्टेंस डिफरेंट होती तो ये हमें क्वेश्चन में कुछ बताता, ठीक है ना। घर से ऑफिस, ऑफिस से घर, मान लीजिए एक्स किलोमीटर का है, तो जब ऑफिस, घर से ऑफिस एक्स किलोमीटर, तो ऑफिस से घर भी क्या होगी, एक्स ही किलोमीटर होगी। बात समझ में आ गई। चलिए अब अगर हम बात करें जनरल अपनी किलोमीटर ये और एक्स किलोमीटर ये, पूरी जर्नी की बात कर रहा हूं मैं आपसे। पूरी जर्नी में इसने टोटल कितनी डिस्टेंस कवर करी सर, टू एक्स किलोमीटर। अच्छा अपॉन में भाई टोटल डिस्टेंस हो गई टू एक्स किलोमीटर, अपॉन में टोटल टाइम टेकन। तो अब जरा हम सिर्फ अगर जाने की बात करें, अगर हम सिर्फ जाने की बात करें तो ये हो गई डिस्टेंस, ये हो गई स्पीड। अब स्पीड बराबर होता है बेटा जी डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो टाइम बराबर होगा बेटा जी स्पीड अपॉन डिस्टेंस, ठीक है ना। ये होगा आपका टाइम बराबर क्या होगा, स्पीड अपॉन डिस्टेंस। तो यहाँ पे कुल मिला के आपको कितना टाइम खर्च होगा, स्पीड अपॉन डिस्टेंस का मतलब हो गया, सॉरी स्पीड अपॉन डिस्टेंस नहीं, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, गलत लिख दिया मैंने, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ये इंटरचेंज हो गया ना इसलिए। हाँ जी, तो टाइम कितना खर्च होगा, एक्स अपॉन सिक्सटी आर। ऐसे ही यहाँ पे स्पीड है आपकी 40 किलोमीटर पर आवर, डिस्टेंस है आपकी एक्स किलोमीटर, तो यहाँ टाइम कितना खर्च होगा, एक्स अपॉन फोर्टी आर। अब टोटल टाइम कितना खर्च होगा, इन दोनों को ऐड कर देंगे तो x upon sixty plus x upon forty R upon में। तो जरा देखिए ध्यान से, तो एक्स कॉमन लेके कैंसिल हो रहा है, एक्स क्या है कॉमन लेके कैंसिल हो रहा है, तो कुल मिला के टू अपॉन में कितना आ जाएगा, one upon sixty plus one upon forty, और जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये निकल के आएगा forty eight kilometre per hour. ये क्या निकल के आएगा, 48 किलोमीटर पर आवर। बात समझ में आ गई। तो वैसे हम सोच रहे थे 60 प्लस 40 अपॉन टू का मतलब 50 किलोमीटर पर आवर, लेकिन अगर हम जनरल जो सिंपल केस है, जो स्टैंडर्ड केस है, भाई स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो एवरेज स्पीड बराबर क्या होगा, total distance upon total time. तो कुल मिला के उससे आंसर कितना आ रहा है, 48 किलोमीटर पर आवर। ये आपका आंसर सही माना जाएगा, 48 किलोमीटर पर आवर। और इसमें का क्वेश्चन आपको पेपर में जरूर देखने को मिलता है। तो हमेशा याद रखिएगा दोस्तों कि आपको टाइम एंड डिस्टेंस में बस एक ही फंडा फॉलो करना है कि स्पीड बराबर distance upon time and average speed बराबर total distance upon total time. अब यहाँ तक, यहाँ तो क्या था कि डिस्टेंस सेम थी, तो आपको लगा कि सर ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। अब एक काम करते हैं कि इसमें डिस्टेंस डिफरेंट करके देखते हैं। मान लीजिए क्वेश्चन लेके चलते हैं। एक क्वेश्चन मैं ऐसे ही वर्बली वे में बना देता हूं। इफ अ पर्सन, ये एक पर्सन था, covered a distance from A to B which is 100 kilometer at the rate of 40 kilometer per hour. Then another distance from B to C which is 200 kilometer at the rate of 60 kilometer per hour. Then finally he covered a distance of 400 kilometer in 6 hours. Then find his average speed. तो ये क्वेश्चन में कह रहा है बताइए इस पर्सन की एवरेज स्पीड क्या होगी। क्वेश्चन का मतलब समझ में आया? अगर एक पर्सन ए से बी, माने जो कि 100 किलोमीटर की डिस्टेंस है, कवर करता है at the rate of 40 kilometre per hour, B से C which is whose distance is 200 kilometre cover करता है at the rate of 60 kilometre per hour, और सी से डी जिसकी डिस्टेंस है 400 किलोमीटर, ये आपको टाइम दे रखा है कि ये 6 आवर्स में कवर कर लेता है। तो बताइए इस टोटल जर्नी के अंदर इस पर्सन की एवरेज, एवरेज स्पीड क्या रहेगी। तो आपको बिल्कुल भी घबराने की कोई जरूरत नहीं है। मैंने आपको एक सिंपल सा फंडा बताया कि एवरेज स्पीड बराबर क्या होता है। एवरेज स्पीड बराबर होता है total distance upon total time taken. आप बस ये गुरु मंत्र याद रखो, मैथ्स मंत्र याद रखो, बाकी आपको कुछ याद करने की जरूरत ही नहीं है। एवरेज स्पीड बराबर क्या होता है? Total distance upon total time taken. तो यहां से हम अगर एवरेज स्पीड की बात करें तो एवरेज स्पीड बराबर टोटल डिस्टेंस कितनी हो गई? 100, 200 और 400, कितनी हो गई? 700 किलोमीटर। यहां लिख दिया kilometre upon total time taken. भाई स्पीड बराबर क्या होता है? Distance upon time. तो टाइम बराबर क्या होगा? Distance upon speed. तो ये हो गई डिस्टेंस, ये हो गई स्पीड। तो टाइम कितना लगेगा? टाइम लगेगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड का मतलब कितना हो जाएगा आपका 100 अपॉन 40। यहाँ पे डिस्टेंस अपॉन स्पीड का मतलब कितना हो जाएगा? 200 अपॉन 60। और यहाँ पे टाइम कितना लग रहा है? यहाँ तो टाइम दे ही रखा है आपको। ये क्या है आपका टाइम है।
ये आपकी क्या है, स्पीड है, ये डिस्टेंस है। बात समझ में आ गई, ये डिस्टेंस है लेकिन ये टाइम दे रखा है, टाइम कितना दे रखा है, सिक्स आवर्स पर आवर। तो ये आपका आंसर निकल आया। अब अगर ये आपसे आंसर पूछता है कि आंसर बताइए इन मीटर पर सेकंड, तो जो भी यहाँ आंसर निकल के आएगा उसकी फाइव अपॉन एटीन से मल्टीप्लाई कर लीजिए और ये मीटर पर सेकंड में चेंज हो जाएगा। बात समझ में आ गई। तो याद रखिएगा कभी भी किलोमीटर पर आवर को अगर मीटर पर सेकंड में चेंज करना है तो हमेशा फाइव अपॉन एटीन से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है ना। तो एवरेज स्पीड, बस एक ही मैथ्स मंत्र है इसके अंदर, क्या कि एवरेज स्पीड बराबर total distance upon total time. अगर आप ये मैथ्स मंत्र जानते हैं तो टाइम एंड डिस्टेंस के क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। क्वेश्चन की वैरायटी अभी मैं फिर चेंज करता हूं, पहले आप इतना क्वेश्चन समझ लीजिए, यहां तक में कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मान लीजिए क्वेश्चन है, क्वेश्चन है if a person drive his car at a certain speed and cover the distance of 500 kilometer in a certain time। मतलब समझ में आ रहा है, एक पर्सन कार चला रहा था, इसने 500 किलोमीटर ड्राइव किया कोई पर्टिकुलर स्पीड से और उसे कवर करने में कोई ना कोई पर्टिकुलर टाइम लगा। यहां तक की बात हो गई। Comma if he increases his speed by <coughs> if he increases his speed by, uh, by मान लेते हैं 50 kilometre per hour, then his time be decreased by his time be decreased by 5 hours. Full stop. Find his Original speed. अब ये प्योर एक स्पीड का क्वेश्चन, डिस्टेंस एंड टाइम का क्वेश्चन है, इसमें एवरेज स्पीड की कोई बात ही नहीं कर रहा है। आप इस क्वेश्चन को चाहें तो ऑप्शन से भी कर सकते हो भाई, आपको चार ऑप्शन गिवन होंगे, ठीक है ना। चार ऑप्शन में आप क्या करोगे भाई, वो ऑप्शन लेके चलोगे कि ओरिजिनल स्पीड ये है, तो चेक करोगे टाइम कितना लग रहा है। जैसे मैं ऑप्शन क्रिएट कर देता हूं, मान लीजिए पहला ऑप्शन 40 किलोमीटर पर आवर या 25 किलोमीटर पर आवर, दूसरा ऑप्शन 50 किलोमीटर पर आवर, तीसरा ऑप्शन 100 किलोमीटर पर आवर और चौथा ऑप्शन नन। ये क्वेश्चन है। अब तो आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, बहुत ध्यान से तसल्ली से समझिएगा। अगर मैं इसे एक्सप्लेन करके करूंगा तो इसमें टाइम लगेगा, अगर मैं इसे ऑप्शन से करूंगा तो ये क्वेश्चन बहुत जल्दी कवर हो जाएगा। फिलहाल हम इसको दोनों तरीकों से समझेंगे ताकि हमें क्वेश्चन का एक एक पॉइंट अच्छी तरीके से समझ में आ सके। क्वेश्चन कह रहा है if a person drive his car at a certain speed, मान लीजिए किसी स्पीड से जा रहा होगा, एस की स्पीड से जा रहा है, and cover distance of five, five hundred kilometre, माने कितनी डिस्टेंस कवर करता है, 500 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर करता है in a certain time period. सीधी सीधी बात है, जब हमें स्पीड नहीं पता तो हम टाइम कैसे बता सकते हैं। बात समझ में आ गई। अच्छा, मान लीजिए ये एस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रहा है, तो इसको टाइम कितना लगेगा, टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड, माने 500 अपॉन एक्स आवर्स का टाइम लगेगा। यहां तक बात क्लियर हो गई। वो कह रहा है if he increases speed by 50 kilometre per hour, अगर वो अपनी स्पीड को 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से बढ़ा देता है, then his time be decrease by 5 hours, माने डिस्टेंस वही रही, डिस्टेंस में कोई चेंजेस नहीं है, 500 किलोमीटर, तो उसको टाइम कितना लगेगा, पहले हमारे हिसाब से 500 अपॉन एक्स प्लस 50, इतने आवर का टाइम लगेगा। अब मैं आपसे सिर्फ एक बात पूछूंगा, मुझे और कुछ नहीं पूछना, मैं आपसे जो बात पूछ रहा हूं मुझे इस चीज का जवाब दीजिएगा। यहां स्पीड है एस किलोमीटर पर आवर, यहां स्पीड है S plus 50 kilometre per hour, कौन सी स्पीड ज्यादा है? ये स्पीड हाई है और ये स्पीड लो है। यहां स्पीड हाई है और यहां स्पीड क्या है, लो है। तो स्पीड अगर ज्यादा होगी तो टाइम कैसा लगेगा, कम लगेगा। अगर स्पीड ज्यादा होगी तो टाइम कैसा लगेगा, कम लगेगा, और स्पीड कम होगी तो टाइम ज्यादा लगेगा। माने यहाँ पे अगर ये टी वन कहूं, ये टी टू कहूं, तो यहाँ स्पीड कम है तो यहाँ टी टू की, टी वन की वैल्यू क्या होगी, बड़ी होगी टी टू से।
क्योंकि यहाँ स्पीड ज्यादा है तो ये टी टू की वैल्यू क्या होगी, कम होगी, और यहाँ स्पीड कम है तो टी वन की वैल्यू क्या होगी, ज्यादा होगी। माने यहाँ पे पहले वाले पार्ट में टाइम ज्यादा लगेगा और दूसरे वाले पार्ट में टाइम कम लगेगा। ये बात तो हो गई। अब अगर मैं कहूं कि इन दोनों के बीच का गैप कितना है, फाइव आवर्स, माने इन दोनों का डिफरेंस किसके बराबर रख दूंगा, फाइव आवर्स के बराबर रख दूंगा, तो अपने आप ही आंसर निकल आएगा। तो अपने आप ही आंसर निकल आएगा। माने मैं किसमें से किसको माइनस करूंगा, टी वन में से टी टू को माइनस करूंगा, तो 500 upon x minus 500 upon x plus 50 is equal to 5। बस आप चाहे तो आप पुट करके देख सकते हो, सॉल्व मत करिएगा, इसको सॉल्व करने का झंझट मत पालिएगा कभी भी। आप इसमें आपको ऑप्शन दे रखे हैं, पुट करके देख लीजिए, आप ज्यादा ज्यादा यहां तक सॉल्व करिएगा। अब आपने अगर 25 रखा तो 500, 500 अपॉन 25 का मतलब हो गया 20, ये हो जाएगा 20 माइनस 500 अपॉन 75 का मतलब हो जाएगा 75 टू जा 150, 4 जा 300 और 6 जा 6 जा हो जाएगा 75 6 जा 450, 6.50 बचेगा, 50 अपॉन पिछहत्तर, दो अपॉन तीन, पॉइंट सिक्स सेवन। क्या इन दोनों का डिफरेंस 5 आ रहा है? नहीं आ रहा है भाई। इन दोनों का डिफरेंस अगर 5 हो जाता तो हमारा आंसर आ जाता, माने आंसर ए तो नहीं है। बी चेक करते हैं, एक्स की जगह हम लगाते हैं 50, तो five hundred, five hundred upon fifty का मतलब हो गया 10, और फिर दोबारा एक्स की जगह 50, 50 प्लस 50 कितना हो गया 100, 500 अपॉन 100 का मतलब हो गया 5, इन दोनों का डिफरेंस कितना हुआ 5। यस, आंसर क्या होगा आपका, बी होगा। बात समझ में आ गई। तो Time And Distance का क्वेश्चन अगर आपको दिखाई दे रहा है तो बस आपको कुछ नहीं देखना, आपको ये देखना कि टाइम कहाँ ज्यादा लग रहा है। जो टाइम ज्यादा लगा है बड़े में से छोटों को घटा के आप सीधे सीधे जो भी टाइम लिमिट दे रखी है उसके बराबर कर लीजिए। बात समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसी में हम बात करते हैं अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम के क्वेश्चन की। Up stream and down stream, up stream और डाउन स्ट्रीम के क्वेश्चन आप लोगों ने क्लास नाइन्थ में बहुत पढ़े होंगे। अप स्ट्रीम डाउन स्ट्रीम नाम की कोई चीज नहीं होती, बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। मैं तो आपसे एक बात पूछता हूं, अप माने क्या होता है? ऊपर जाना।
और डाउन माने क्या होता है? नीचे जाना। जब आप ऊपर की तरफ जाओगे माने जब आप चढ़ाई करोगे, जब आप चढ़ाई करते हैं, पहाड़ पे चढ़ते हैं, तो आपकी स्पीड ज्यादा होती है कम होती है नॉर्मल के बिहाफ पे? सर अगर आप चढ़ाई करेंगे तो आपकी स्पीड कम होगी, और जब आप उतराई करेंगे माने उतरेंगे किसी पहाड़ से तो ग्रेविटेशनल फोर्स खींचता है, तो उस वजह से आपकी स्पीड क्या हो जाती है? तेज हो जाती है, स्लिपरी हो जाता है। तो अप स्ट्रीम में हमेशा याद रखिएगा स्पीड क्या होगी? लो होगी, और डाउन स्ट्रीम में हमेशा याद रखिएगा स्पीड क्या होगी? हाई होगी। जब स्पीड लो होगी तो टाइम हाई लगेगा, और जब स्पीड हाई होगी तो टाइम लो लगेगा। ये बात समझ में आ गई? ये सिंपल सा फंडा है, ठीक है ना। अगर इस कॉन्सेप्ट को आप समझ जाएंगे तो Time And Distance के क्वेश्चन आपके लिए बच्चों वाले क्वेश्चन होंगे। लेकिन अगर आप इस कॉन्सेप्ट को समझने में दिक्कत आ रही है आपको, तो समझ लीजिए फिर Time And Distance के क्वेश्चन में आपको दिक्कत है कि मैं तो आपको सिंपल से फंडे की बात कर रहा हूं। स्पीड बराबर क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन टाइम, और एवरेज स्पीड बराबर क्या होता है? Total distance upon total time. अगर स्पीड ज्यादा होगी तो टाइम कम लगेगा, स्पीड कम होगी तो टाइम ज्यादा लगेगा। अगर आप या तो आपको स्पीड का डिफरेंस दे रखा होगा या टाइम का डिफरेंस दे रखा होगा या डिस्टेंस का डिफरेंस दे रखा होगा। भाई अगर स्पीड ज्यादा होगी तो डिस्टेंस ज्यादा कवर होगी, स्पीड कम होगी तो एक पर्टिकुलर टाइम में डिस्टेंस क्या होगी? कम कवर होगी। बात समझ में आ गई? ये सारे कॉन्सेप्ट एक दूसरे के साथ रन कर रहे हैं और कुछ नहीं करना है। आइए सबसे पहले अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम के क्वेश्चन की एक बात करते हैं। <coughs> क्वेश्चन है, if a person, if a person covers a distance of covers a distance of 50 kilometer in 5 hours in normal behavior of the nature of nature in river, ये जो मैंने लाइन लिखी है ना बेटा, बहुत सोच समझ के लिखी है। अभी पहले पूरा क्वेश्चन कंप्लीट कर लेते हैं, फिर हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। Full stop. If in case of upstream, if in case of, if a person की जगह if a river covers a distance of 50 kilometer in 5 hours in normal behavior of nature in river, in normal behavior of nature, nature तक का आएगा nature, ठीक है ना। If in case of upstream a man covers a distance of 100 kilometer, if in case of a uh, upstream a man covers a distance of 100 kilometer and in case of downstream he covers the same distance in 5 hours in difference of in difference of 12 hours, then find the speed of the person. Question थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ, लैंग्वेज शायद मैंने गलत लिखा हो सकता है, लेकिन क्वेश्चन मेरे बनाने का मूड क्या है मैं आपको बता देता हूँ, बहुत ध्यान से समझिएगा भाई। अप स्ट्रीम की बात करें, अप स्ट्रीम का मतलब होता है नदी के साथ बहना, ठीक है ना। अब सॉरी, नदी के विपरीत दिशा में बहना, माने नदी अगर जैसे ऐसे करके फ्लो कर रही है, ये, ये एक रिवर फ्लो कर रही है, अगर ये इस डायरेक्शन में फ्लो कर रही है और हम इस डायरेक्शन में फ्लो करना शुरू करें, स्विम करना शुरू करें, तो हमारी स्पीड ऑटोमेटिक कम होगी, क्योंकि नदी की स्पीड जो होगी वो हमारी स्पीड को क्या करेगी, अपोज करेगी, तो हमारी जो फाइनल रिजल्टेंट स्पीड होगी वो कम होगी। लेकिन अगर मैं नदी की डायरेक्शन में ही बहूंगा, मतलब स्विम करूंगा, अगर मैं इस डायरेक्शन में स्विम करूंगा तो ये कहलाएगा अप स्ट्रीम।
अगर मैं इस डायरेक्शन में स्विम करता हूं तो ये कहलाएगा डाउन स्ट्रीम। माने नदी की डायरेक्शन में अगर मैं बहूंगा तो क्या होगा कि भाई मेरी स्पीड और रिवर की स्पीड दोनों प्लस हो जाएगी। लेकिन अगर मैं रिवर की अपोजिट डायरेक्शन में मैं स्विम करूंगा तो मेरी स्पीड और रिवर की स्पीड का जो रिजल्टेंट होगा वो मेरी फाइनल स्पीड होगी। बात समझ में आ गई? माने अगर कोई चीज दोनों सेम डायरेक्शन में चलती है, अगर कोई मतलब जैसे रिवर और इंसान की बात करें, दोनों सेम डायरेक्शन में चलती हैं, तो उस कंडीशन में यहाँ पे क्या होगा, दोनों की स्पीड प्लस हो जाएगी। और अगर ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में हैं तो इस कंडीशन में रिवर की स्पीड क्या हो, जो फाइनल रिजल्टेंट स्पीड होगी वो लेस हो जाएगी, माने दोनों का डिफरेंस होगा। अब इसमें क्या रहा है, if a river covers a distance of 50 kilometre in 5 hours in natural behaviour of nature, माने एक रिवर की स्पीड दे रखी है, वो कह रहा है ये जो रिवर है ये 50 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर करती है इन 5 आवर्स। तो अगर मैं स्पीड ऑफ रिवर की बात करूं तो स्पीड ऑफ रिवर ये कितनी हो जाएगी, 5 and fifty upon five इतने किलोमीटर पर आवर, माने रिवर की स्पीड हो गई 10 किलोमीटर पर आवर। बात समझ में आ गई, ये स्पीड ऑफ रिवर आ गई, रिवर स्पीड ऑफ रिवर, बात समझ में आ गई। अच्छा, वो कह रहा है if in case of upstream a man covers a distance of <coughs> या in a man covers a distance of 100 kilometre and in case of downstream he covers the same distance in difference of 12 hour. माने अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम, अगर वो अपस्ट्रीम बहता है स्विम करता है और डाउन स्ट्रीम स्विम करता है, तो दोनों के टाइम में जो डिफरेंस है वो कितने का है, 12 आवर्स का है। तो बताइए कि उस पर्सन की स्पीड क्या होगी। तो अगर मैं लेट करूं, लेट करता हूं the speed of the person is x kilometre per hour मान लें। तो अगर मैं दो केसेस की बात करूं, ध्यान से समझिएगा, in case of upstream हमारे पास दो केसेस अराइज हुए, एक अपस्ट्रीम का और एक डाउन स्ट्रीम का। अपस्ट्रीम के केस में टोटल स्पीड क्या होगी भाई, स्पीड दिस माइनस दिस हो जाएगी क्योंकि रिजल्टेंट स्पीड होगी। भाई ये इसके अपोजिट डायरेक्शन में क्या कर रहा है, स्विम कर रहा है, तो इसकी फाइनल स्पीड क्या होगी, इन दोनों का जो डिफरेंस होगा वो होगी। तो इस कंडीशन में स्पीड कितनी हो जाएगी, 10 minus x kilometre per hour, ठीक है ना। अच्छा, in case of down stream speed कितनी होगी, 10 plus x kilometre per hour. Distance दोनों के लिए कितनी दे रखी है आपको, 100 किलोमीटर।
यहां भी डिस्टेंस कितनी है, 100 किलोमीटर। अब इन दोनों को जो टाइम है, मान लीजिए ये T1 ये T2, इन दोनों के टाइम का डिफरेंस कितना दे रखा है आपको, 12 आवर्स का। इन दोनों के टाइम का डिफरेंस कितना दे रखा है आपको, 12 आवर्स का। अब फिर वही वाली बात, पहले तो हम ये चेक करेंगे कि भाई टाइम कौन सा ज्यादा है कौन सा कम है, T1 बड़ा है कि T2 बड़ा है। तो यहाँ स्पीड क्या हो रही है, माइनस, माने यहाँ स्पीड कम है तो टाइम क्या लगेगा इसमें, ज्यादा लगेगा। यहाँ स्पीड ज्यादा तो यहाँ टाइम क्या लगेगा, कम लगेगा। माने here T1 is greater than T2, ठीक है ना। तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस किसके बराबर रख देंगे, 12 आवर्स के बराबर रख देंगे। तो अब अगर मैं इसको रब कर दूं तो सीधे सीधे <coughs> टाइम कितना होगा, 100 upon 10 minus x minus 100 upon 10 plus x, इन दोनों का डिफरेंस किसके बराबर, 12 आर के बराबर। तो यहां से आपकी एक्स की वैल्यू जो ऑप्शन दे रखे होंगे, put the value get the answer. इसमें कोई भी आपको शॉर्ट ट्रिक याद करने की जरूरत नहीं है, और अगर इन क्वेश्चंस को आप ऑप्शन से करेंगे तो आपका आंसर बहुत जल्दी निकल के आएगा। जैसे मैंने तो इक्वेशन बनाई, आप तो डायरेक्ट टाइम निकालिए। बात समझ में आ गई ना, यहां तक सबको क्लियर है? अगर समझ में आ गया हो तो एम टाइप करिए, समझ में ना आया हो तो डी टाइप करिए। यहां तक सबको समझ में आ गया बेटा जी? किसी का कोई डाउट तो नहीं है? क्लियर हो गई बात? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं दोस्तों, इसमें क्वेश्चन बनते हैं एक ट्रेन वाले क्वेश्चन। मतलब ट्रेन में क्या होता है कि जैसे एक ट्रेन है, ये एक ट्रेन है, ये इसका इंजन और ये पीछे इसके छोटे छोटे डिब्बे लगे हुए हैं, ठीक है ना। ये ट्रेन है मान लीजिए, हालांकि ये बस ज्यादा लग रही है, कछुआ बस क्या मतलब एक टाइप का कीड़ा लग रहा है, लेकिन मैंने फिर भी इसे ट्रेन मान लिया। ये एक ट्रेन है। अगर ये ट्रेन की मैं बात करूं, यहां पे एक पोल खड़ा हुआ है, यहां एक पोल खड़ा हुआ है, इस ट्रेन को इस पोल को क्रॉस करना है। आप मुझे ये बताओ, ये ट्रेन इस पोल को कब क्रॉस करी हुई मानी जाएगी? जब ये पूरी की पूरी ट्रेन इस पोल को क्रॉस कर देगी। जब ये पूरी की पूरी ट्रेन इस पोल को क्या कर देगी, क्रॉस कर देगी। माने आपकी जो ट्रेन की लेंथ होगी वो मैटर करती है। सिर्फ इंजन इसे क्रॉस कर जाए तो ट्रेन क्रॉस नहीं मानी जाएगी। जब तक इसके सारे डिब्बे इस पोल को क्रॉस नहीं करेंगे तब तक ये क्रॉस करी हुई नहीं मानी जाएगी। मतलब अगर मान लूं बिल्कुल सेम वे में ये एक प्लेटफॉर्म है, ये एक प्लेटफॉर्म है और इस प्लेटफॉर्म की लेंथ है 5 किलोमीटर और ये एक ट्रेन है, इस ट्रेन की लेंथ है 3 किलोमीटर, ठीक है ना। ट्रेन की लेंथ है 3 किलोमीटर, प्लेटफॉर्म की लेंथ है 5 किलोमीटर। अगर इस ट्रेन को इस प्लेटफॉर्म को, इस ट्रेन को इस प्लेटफॉर्म से क्रॉस होना है तो क्या होगा, टोटल कितनी डिस्टेंस कवर करेगा, 5 किलोमीटर ये और 3 किलोमीटर ये, क्योंकि इसे अपनी लेंथ भी कवर करनी है। जब तक ये ट्रेन का आखिरी डिब्बा इस प्लेटफॉर्म से नहीं निकलेगा तब तक ट्रेन पूरी तरीके से गुजरी हुई नहीं मानी जाएगी। बात समझ में आ गई या नहीं, क्लियर हो गई बात? तो यहाँ पे समझ लीजिएगा, हमेशा याद रखिएगा, ट्रेन की जो ये लेंथ है ये बहुत मैटर करती है, ट्रेन की जो ये लेंथ है वो बहुत मैटर करती है। बात समझ में आ गई। दूसरी बात, जब दो ट्रेन, जब दो ट्रेन, ट्रेन T1 और ट्रेन T2, अगर ये दोनों एक दूसरे की अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेंगे, अगर ट्रेन T1 और ट्रेन T2 ये दोनों अगर एक दूसरे की अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेंगे तो हमेशा in case of opposite direction हमेशा क्या करेंगे, जो फाइनल स्पीड होगी वो क्या होगी, इन दोनों की स्पीड का सम होगी, S1 plus S2 के बराबर होगी। सर आप कहेंगे क्यों, S1 is the speed of first train and S2 is the speed of second train. आप खुद सोच के चलो, जब कोई आप किसी डायरेक्शन में जा रहे हो, मान लो आप इस डायरेक्शन में जा रहे हो, आपकी स्पीड आप पैदल चल रहे हो इतने किलोमीटर पर आवर, मान लीजिए आप 8 किलोमीटर पर आवर के तौर पे यहाँ पे भाग रहे हो, रनिंग कर रहे हो, रनिंग कर रहे हो, ठीक है ना। यहाँ सामने से कोई बंदा आ रहा है स्कूटर पे, स्कूटर पे आ रहा है, जब स्कूटर पे आ रहा है तो इसकी स्पीड होगी 20 किलोमीटर, मान लीजिए 40 किलोमीटर पर आवर, ठीक है ना। तो आप दोनों जल्दी मीट करोगे या देर से मीट करोगे? भाई अगर मैं इस स्कूटर की स्पीड को बढ़ा दूं, 80 किलोमीटर पर आवर कर दूं, तो ये आपके पास जल्दी पहुंच जाएगा। आपकी स्पीड और बढ़ जाए तो आप इसके पास जल्दी पहुंच जाओगे। मतलब बेसिकली आप देखा जाए अगर ये दोनों एक दूसरे की अपोजिट डायरेक्शन में चलेंगे तो जो फाइनल स्पीड होगी वो दोनों पार्टिकुलर पर्सन की स्पीड का सम होगी, दोनों पार्टिकुलर पर्सन की स्पीड का क्या होगी, सम होगी। तो अगर कोई दो ट्रेन अपोजिट डायरेक्शन में चल रही है, कह रहा ना, एक दूसरे की डायरेक्शन में चल रही है, एक दूसरे के सामने अपोजिट में आ रही है, ठीक है ना, तो क्या होगा, इनकी जो फाइनल स्पीड होगी वो S1 plus S2 होगी। और इन्हें टोटल लेंथ कितनी कवर करनी पड़ेगी, एक तो अपनी लेंथ और एक दूसरे वाले की लेंथ, दोनों की लेंथ कवर होगी तब जाके टोटल लेंथ कवर हो पाएगी। मान लीजिए अगर इस T1 train की जो लंबाई है वो है मान लीजिए 2 किलोमीटर की, और जो लंबाई है, लेंथ है वो दो किलोमीटर, और उसकी लंबाई जो है वो है तीन किलोमीटर की। तो अगर ट्रेन को एक दूसरे को पूरी तरीके से क्रॉस करना है तो टोटल फाइव किलोमीटर की डिस्टेंस कवर करनी पड़ेगी, जो भी डिस्टेंस है उसके अलावा। बात समझ में आ गई? अच्छा, अगर हम कहें कि ये T1 और T2 दो एक दूसरे की सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं, एक दूसरे के डायरेक्शन में चल रहे हैं, माने ये भी T1 भी ऐसे चल रही है और T2 भी ऐसे ही चल रहा है, तो फाइनल स्पीड क्या होगी? In case of in case of same direction, in case of same direction जो फाइनल स्पीड होगी वो होगी S1 minus S2। अगर इन दोनों को एक दूसरे को कवर करना है तो जो फाइनल स्पीड होगी वो S1 minus S2 होगी, इतने किलोमीटर पर आवर। ठीक है ना। इसके क्वेश्चंस हम लोग कल की क्लास में करेंगे। कल कुछ क्वेश्चंस लेके आऊंगा मैं आपके सामने और इसके क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे, तब जाके आपको समझ में आएगा कि इसमें क्वेश्चन को किस तरीके से ट्रीट किया जाता है। आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, बाकी कल मुलाकात करेंगे और कल आपका इसका एक वेरिएशन का टॉपिक भी खत्म करा देंगे, ताकि यूनिट वन में सिर्फ आपका एक टॉपिक बचे एपीजीपी, बाकी सारा खत्म हो जाए। ठीक है ना। चलिए कल मुलाकात करते हैं। आज के लिए थैंक यू वेरी मच। आपको होप, मैं उम्मीद करता हूँ ये चैप्टर आपको, ये टॉपिक बहुत अच्छी तरह समझ में आया होगा। बाकी हम लोग कल की क्लास में वेरिएशन और टाइम एंड डिस्टेंस के कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है ना। आज के लिए थैंक यू वेरी मच। जय हिंद।